हेलो दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका आपके YouTube channel ignited mentor में। दोस्तों, अभी तक आपने देखा कि हम विभिन्न विषयों से वीडियोस अपलोड कर रहे हैं, खासतौर से आपके UPPCS प्रीलिम्स जो कि पंद्रह दिसंबर को होने वाला है उसको लेकर। हमने साइंस के अभी तक तीन वीडियोस अपलोड किए हैं, यानी part one, part two, part three. आप चैनल पर जाकर उसे देख सकते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज़ हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, आने की संभावना बहुत ज़्यादा है। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं साइंस पार्ट फोर, यानी ये भाग चार है, जिसमें हम कुछ ऐसे प्रश्न लेकर आए हैं टॉप ट्वेंटी फाइव, जिनको आप ज़रूर देखें और इनके आने की संभावना बहुत ज़्यादा है। विभिन्न एग्जामों में ये पूछे भी जा चुके हैं बार बार और बार बार पूछे भी जाते रहे हैं। तो वीडियो को स्टार्ट से लेकर एंड तक ज़रूर देखें बिना स्किप किए हुए, और आशा करता हूँ कि ये आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होंगे। शुरू करते हैं। पहला है कि औषधि वितरण में काम आने वाले संपुट बने होते हैं, और ये बने होते हैं श्लेष के। ये पूछा हुआ प्रश्न है बहुत बार, बहुत सारे एग्जामों में, जैसे M P P S C, U P P C S में भी, U P triple S S C में भी ये एग्जाम कई ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है। अगला है आपका कि माँ और शिशु के बीच गले लगाना या चूमना प्रेरित करता है, और किस हार्मोन को ये प्रेरित करता है? ये ऑक्सीटोसिन हार्मोन को। नेक्स्ट है आपका कि गेहूं में रोटी बनाने के गुणों को प्रभावित करने वाला पदार्थ है, और वो है ग्लूटिन। नेक्स्ट प्रश्न है आपका कि इंसुलिन में कौन सा धातु मौजूद होता है, और ये होता है जस्ता। इंसुलिन में क्या मौजूद होता है? जस्ते की मात्रा होती है, इंसुलिन में पाई जाती है। नेक्स्ट है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, मैं डबल टिक कर रहा हूँ, इंपॉर्टेंट भी है, बहुत बार पूछा जाता है, ध्यान से देखें। सिनकोना की छाल से प्राप्त औषधि जो मलेरिया के उपचार में प्रयुक्त होती है, उसे किस कृत्रिम, ध्यान रखें कृत्रिम औषधि द्वारा प्रतिस्थापित कर दिया गया है, और वो है क्लोरोक्विन। ठीक है, क्लोरोक्विन मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखें। अगला है किसके साथ मिलाने पर एजोला एक अच्छा उर्वरक होता है, और यह होता है नील हरित शैवाल के साथ। अगर एजोला को मिला दें तो ये अच्छे उर्वरक की तरह कार्य करता है। अगला प्रश्न है कि अलसी किसका प्रचुर स्रोत है? मोस्ट इंपॉर्टेंट पूछ लेता है कि अलसी किसका प्रचुर स्रोत है, यह है ओमेगा थ्री वसीय अम्ल का। ठीक है, ओमेगा थ्री अगर आप कहें तो इस अम्ल की प्राप्ति मछलियों से भी होती है, विशेष प्रकार की मछलियों से। तो ध्यान रखें कि अगर शाकाहारी में बात करें तो अलसी जो है इससे ओमेगा थ्री की प्राप्ति होती है। निम्न आपका निम्न में से किस फल में लौह प्रचुर मात्रा में पाया जाता है? देखिए आपके सामने विकल्प हैं, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ये भी पूछा हुआ प्रश्न है और पूछा ही जाता है बार बार। तो यहाँ पर देखें विकल्प दिए हुए हैं कि जामुन, करौंदा, लोकाट या अमरूद। तो करौंदों में लौह की प्रचुर मात्रा होती है, यानी बी।
नेक्स्ट है कि कुट्टू का आटा प्राप्त होता है, कुट्टू का आटा प्राप्त होता है और यह प्राप्त होता है फैगोपाइरम से। किससे? फैगोपाइरम से। अगला प्रश्न है कि घाव को भरने में सहायक विटामिन, ये भी पूछा हुआ प्रश्न है, बहुत इंपॉर्टेंट है। कौन सा होता है? विटामिन सी, ये घाव को भरने में सहायक होता है। नेक्स्ट है शरीर में हीमोग्लोबिन का कार्य है, हीमोग्लोबिन का कार्य क्या है? ऑक्सीजन का परिवहन। ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, हीमोग्लोबिन का कार्य ऑक्सीजन का परिवहन होता है। ये पूछा हुआ प्रश्न है, प्रश्न बारह। ठीक है, ये पूछा हुआ प्रश्न है M P P S C में और विभिन्न एग्जामों में कि जुगाली करने वाले पशुओं से जिस ग्रीन हाउस गैस का निस्सरण होता है, ग्रीन हाउस गैस का निस्सरण होता है जुगाली करने वाले पशुओं से, और वह गैस कौन सी है? वह है मीथेन। नेक्स्ट है आपके कि बकरी, गाय, हाथी, सुअर कौन जानवर रेशे को अच्छी तरह नहीं पचा पाता? ध्यान दें, नहीं पचा पाता, और दिए गए विकल्प में से कौन नहीं पचा पाता? सुअर। आगे बढ़ते हैं। अगला है आपका कि ऊंट अपने कूबड़ का प्रयोग किस काम के लिए करता है? यह हाल ही का पूछा हुआ प्रश्न है, जिसने भी एग्जाम दिया होगा उसको पता होगा कि, और विकल्प के अनुरूप जल संग्रहण और भी विकल्प थे और बहुत सारे बच्चों ने इसे गलत किया, जबकि सही उत्तर है कि वसा के संग्रहण के लिए ऊंट अपने कूबड़ का प्रयोग करता है। नेक्स्ट है आपका पर्णहरित में कौन सा तत्व पाया जाता है? पर्णहरित में मैग्नीशियम पाया जाता है। अगला है कि आंख की सुग्राह्यता किन रंगों के लिए सबसे अधिक होती है? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न कि किन रंगों के लिए आंख आंख की सुग्राह्यता सबसे अधिक होती है, और ये होती है पीला और हरे रंग के लिए। नेक्स्ट है आपका सही सुमेलित है, आपको सुमेल करना है कि लैक्टोबैसिलस ये बैक्टीरिया है, किस काम में आता है? दही बनाने के काम में इसका प्रयोग लिया जाता है। राइजोबियम नाइट्रोजन के स्थिरीकरण के लिए, यीस्ट अल्कोहल उत्पादन के लिए, जो शराब, देसी शराब बनाई जाती है आपने देखा उसमें यीस्ट का प्रयोग किया जाता है किण्वन के लिए। नेक्स्ट है आपका एस्पजर एस्पजर्लिस, ठीक है, ये किसके लिए? सिट्रिकम बनाने के लिए, ठीक है, एस्पजर्लिस जो है वो सिट्रिकम बनाने के लिए प्रयोग किया जाता है। अगला है कि रक्त में किसकी अधिकता से ब्लू बेबी सिंड्रोम, बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट, बार बार पूछा जाता है, जो बार बार प्रश्न रिपीट होते हैं उनको खासतौर से ध्यान दें, मैं उनको डबल टिक कर दे रहा हूँ, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि रक्त में किसकी अधिकता से blue baby syndrome, blue baby syndrome नामक बीमारी होती है, और ये होती है नाइट्रेट की अधिकता से। अगला है आपको सुमेल करना है कि इन चीज़ों की से कौन कौन सी बीमारी होती है, यानी आर्सेनिक चौहत्तर से किस प्रकार की बीमारी होती है? ट्यूमर। आर्सेनिक चौहत्तर से ट्यूमर हो जाता है। कोबाल्ट साठ से कैंसर हो जाता है। आयोडीन एक सौ इकतीस की थायराइड ग्रंथि की सक्रियता बढ़ जाती है, और सोडियम चौबीस से रक्त व्यतिक्रम प्रभावित होता है या रक्त व्यतिक्रम की बीमारी हो जाती है। नेक्स्ट है आपका सफ़ेद किट एक महत्वपूर्ण रोग है, और ये किस फसल का रोग है? यह है सरसों का।
नेक्स्ट है आपका सुमेलित करना है, ठीक है। एक तरफ है कि एनीमिया ये किस चीज़ की, किस तत्व की कमी से होता है, यह लौह तत्व की कमी से होता है, जिसे रक्त अल्पता भी कहते हैं या एनीमिया भी कहते हैं, ये लौह की कमी से होता है। गला घोंटू या ग्वाइटर आयोडीन की कमी से होता है। मैरेस्मस प्रोटीन अल्पता और क्वासी क्यो क्वासी योरकर दीर्घकालीन उपवास रखने से, अगर कोई लंबे समय तक उपवास रखता है तो उसे कौन सी बीमारी होती है, ग्रसित होता है कौन सी बीमारी से, क्वासी योरकर, ठीक है। नेक्स्ट आपका कि एलिसा टेस्ट किया जाता है। एलिसा टेस्ट जो किया जाता है वो एड्स की जांच के लिए किया जाता है। अगला प्रश्न है, लंबे समय तक उपवास रखने पर सर्वाधिक प्रभाव शरीर के किस अंग पर पड़ता है? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न, और ये पड़ता है गुर्दे पर। नेक्स्ट प्रश्न है कि टमाटर में लाल रंग कारण है, किसकी वजह से होता है? लाइकोपीन की वजह से टमाटर जो है वो लाल रंग का होता है। अगला और अंतिम प्रश्न है कि प्रोटीन के पाचन में सहायक एंजाइम है कौन है? ट्रिप्सिन। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, बार बार पूछा जाता है कि प्रोटीन के पाचन में सहायक एंजाइम कौन सा है, वह है ट्रिप्सिन। तो दोस्तों ये था टॉप पच्चीस साइंस से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न। वीडियो को ज़रूर देखें, कमेंट के माध्यम से बताएं कैसा लगा कैसा नहीं लगा, कोई सुझाव हो वो भी दें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।